वेल, उम्मीद यहाँ पर यह है कि Arunachal Pradesh में vanadium मिल सकता है और इसको लेकर एक्सप्लोरेशन कर रहा है आज के समय जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। मगर मैं आपको ये बता दूं कि एज ऑफ थर्टीन जनवरी 2021 vanadium के डिपॉजिट्स मिले हैं नहीं, मगर संकेत पूरे हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा प्रीशियस मेटल Arunachal Pradesh में इवेंचुअली भारत सरकार को मिल जाएगा। ना यहाँ पे Arunachal Pradesh में कितने प्रीशियस मेटल, कितना गोल्ड, कितना इवन ऑयल या फिर नेचुरल गैस यहाँ पर हो सकता है। माना जाता है कि जो चाइना का बहुत बड़ा इंटरेस्ट है Arunachal Pradesh में, जिस तरीके से चाइना क्लेम करता है इस पूरी टेरिटरी को एज साउथ तिब्बत, उसके पीछे इनका एक बहुत बड़ा लालच है प्रीशियस मेटल्स को लेकर। सो डिस्कस करते हैं इस वीडियो में कि vanadium बेसिकली है क्या, इसके फायदे क्या हो सकते हैं और अगर इसका बहुत ही बड़ा डिपॉजिट Arunachal Pradesh में मिल गया तो ये इंडियन इकोनॉमी के लिए एक बहुत बड़ा बूस्ट कैसे हो सकता है। बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss. मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, Arunachal Pradesh का स्टेट एनिमल क्या है? ये है यहाँ पे आपके सामने ऑप्शंस, नीचे कमेंट सेक्शन में करो इसका आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। और आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, railways, MPPSC, RPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। live क्लास आपको मिलेगी विद इंडियाज बेस्ट एजुकेटर्स। और ये जो ओरिजिनल प्राइस है ये पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पर कोड PD10 और ये होगा आपका price after the discount. So use the code PD10 and save money. Now first of all, vanadium है क्या? ये एक बहुत ही हार्ड सिल्वर ग्रेइश कलर का मेटेलिक एलिमेंट है। ये अपने आप में मेटल है और दुनिया भर में आज के समय इसकी बहुत डिमांड है। इसको प्रॉपरली यूरोपियंस ने डिस्कवर किया था 1801 में, जब Spanish Mexican mineralogist Andres Manuel del Rio ने इसके बारे में लिखा था। हालांकि ये बताया जाता है कि आज से कई सेंचुरीज पहले हो सकता है कि प्राचीन एम्पायर्स को vanadium के बारे में पता हो, और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि कई पुरानी प्राचीन तलवारें vanadium से ही बनी हैं, इसलिए आज तक वो स्ट्रांग हैं। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है vanadium की एक फोटो। और vanadium के यूजेस तो देखिए बहुत सारे हैं। अगर आपको स्टील और ज़्यादा मजबूत करना है, आप चाहते हैं कि स्टील इतना मजबूत हो कि कल को आप उसके बना पाओ स्पेस व्हीकल्स, आपको कोई स्पेसक्राफ्ट बनाना है जो कल को जाएगा प्लूटो में, सोलर सिस्टम के बाहर जाएगा, या फिर आपको बनाना है कोई स्पेस स्टेशन, तो वहां पे आप नॉर्मल स्टील का इस्तेमाल नहीं करोगे, वहां पे आप बनाओगे स्टील एलॉय जिसमें मिक्स होगा vanadium. Vanadium steel को इतना मजबूत कर देता है कि आप इससे स्पेस व्हीकल्स, एयरक्राफ्ट कैरियर तक बना सकते हैं। और इसका सबसे इंटरेस्टिंग यूज है न्यूक्लियर रिएक्टर। जी हाँ, न्यूक्लियर रिएक्टर्स को बनाने में इंजीनियर्स मोस्टली पसंद करते हैं vanadium वाला स्टील एलॉय। और एक और यूज यहाँ पे मैं मेंशन कर दूं, हालांकि मैंने आपको बता दिया एयरक्राफ्ट कैरियर, मगर आपको अगर एयरक्राफ्ट भी बनाने हैं, आपको इन द फ्यूचर बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टडी एयरक्राफ्ट बनाने हैं या फिर हेलीकॉप्टर्स बनाने हैं, तो उसमें भी आपको vanadium चाहिए होगा, उसको आपको मिक्स करना होगा स्टील एलॉय में, तो जाके आपके पास बनेगा एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एयरक्राफ्ट।
अब ये यूजेस अपने आप में बहुत ही इंप्रेसिव है, मगर इसकी कहानी आगे और बढ़ती है बैटरीज तक। दुनिया भर में आज के समय बात हो रही है लिथियम आयन बैटरीज की। Lithium ion batteries are the future. Bharat में भी हम लिथियम लेके आएंगे, हम लिथियम आयन बैटरीज को मैन्युफैक्चर करेंगे, जबकि यूरोप, नॉर्थ अमेरिका आज के समय एक्सपेरिमेंट कर रहा है vanadium फ्लो बैटरीज पर। यहाँ पे आप देखेंगे energy post dot European Union का एक बहुत ही अच्छा रिसर्च पेपर है बाय जेम्स कॉनका। इन्होंने ये कहा है कि पॉसिबिलिटी है कि in the future vanadium flow batteries जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी स्टोरेज कैपेसिटी आपको देती है, ये in the future lithium ion batteries को रिप्लेस भी कर सकती हैं। और इससे आप समझ सकते हैं कि vanadium इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। इसका बहुत बड़ा रोल होगा डिफेंस सेक्टर में, एनर्जी सेक्टर में, स्पेस सेक्टर में। So this is why the world is running after vanadium. So vanadium basically दुनिया में है कहाँ पर, किन कंट्रीज में आपको मिलेगा vanadium? एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बताता हूँ कि भारत सरकार बहुत ही लंबे समय से इंटरेस्टेड है vanadium को लेकर। अ, 2018 में इंडियन मिनरल्स ईयरबुक में एक पूरा आप कहेंगे चैप्टर है ऑन vanadium, और इसमें उन्होंने बात करी है vanadium कहाँ पर है दुनिया भर में, भारत में अब तक, अ, हमको ये कहाँ पर मिला है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने एक टेबल पब्लिश किया है इस पर। एक मिनट मैं आपके लिए जूम इन कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे ये भारत सरकार का डेटा है। भारत सरकार यहाँ पर ये कह रही है कि जो वर्ल्ड रिजर्व्स हैं vanadium के, इसमें नंबर वन है चाइना। अब ये देखिए किस्मत की बात ही होती है, अब हर कंट्री को कहीं ना कहीं एडवांटेज मिलता है। सऊदी अरेबिया का एडवांटेज है ऑयल, चाइना का एडवांटेज है रेयर अर्थ मेटल्स, मिनरल्स, और अब तो यहाँ पर vanadium भी बहुत सारा है। दुनिया का सबसे बड़ा, अ, vanadium का रिजर्व आपको मिलेगा चाइना में, वेरी वेरी लकी। फिर नंबर दो पे है यहाँ पे रशिया, अ, एक और देश जो बहुत ज़्यादा प्रो चाइना है, एंटी यूएस है। तो यूएस के लिए यहाँ पे ख़राब बात यह है कि इन्होंने बहुत ढूंढा अपने देश में, vanadium के रिजर्व ना के बराबर मिले। यहाँ पे आप देखेंगे ओवरऑल यूएस के रिजर्व, ब्राज़ील के जो vanadium रिजर्व हैं उससे भी बहुत ज़्यादा कम है। तो, अ, आप देखें तो रशिया के बाद नंबर आता है साउथ अफ्रीका का। ब्रिक्स कंट्रीज इंटरेस्टिंगली यहाँ पे काफ़ी आगे हैं, एटलीस्ट तीन ब्रिक्स कंट्रीज हैं जहाँ पे आपको मिलेंगे vanadium के रिजर्व्स। ब्राज़ील में भी कुछ रिजर्व्स हैं, मगर ऑस्ट्रेलिया मैं कहूँगा एक बहुत ही अच्छा पार्टनर बन सकता है इंडिया के लिए इन द फ्यूचर, अगर ऑस्ट्रेलिया में इसी तरीके से और vanadium के रिजर्व्स मिलते हैं। नाउ इंडिया में अगर हम बात करें Arunachal Pradesh में कितने रिजर्व हो सकते हैं, क्या भारत भी कल को इस टेबल में आ सकता है? अगर चाइना नंबर वन पे है तो इंडिया यहाँ पे नंबर एटलीस्ट थ्री फोर पे आ सकता है। देखो इसके बारे में हमें अभी कुछ पता नहीं है इन रियलिटी, ठीक है। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं हज़ारों टन vanadium की, मगर भारत के कुछ इलाकों में आपको vanadium मिलेगा, कुछ स्टेट्स में मिलेगा, मगर प्रॉब्लम यह है कि उसको एक्सट्रैक्ट करना बहुत ही मुश्किल है। जी हाँ, vanadium की अगर आप माइनिंग करते हैं तो ज़्यादातर मिक्स्ड मिलेगा आपको बाकी मेटल्स बाकी मिनरल्स के साथ, उसको आपको अलग करना होगा, उसका प्रोसेस बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। और मैं आपको ये बता दूं कि रिलायंस इस प्रोसेस में बहुत इंटरेस्टेड है। रिलायंस ज़्यादातर मेटल्स में इतना काम करता नहीं है, मगर पिछले कुछ सालों में आप अगर देखोगे तो रिलायंस ने vanadium को लेकर वाह आई मीन क्या एंथुजियाज्म दिखाया है। भारत सरकार की इस रिपोर्ट में भी आपको दिखेगा, इन्होंने स्पेशली <laughs> यहाँ पे मेंशन किया है कि R I L, R I ने हाल ही में डेवलप किया है एक low cost low temperature hybrid green process to extract vanadium from gasifier slag. और इस चीज़ को लेकर हाल ही में रिलायंस ने जो अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश करते हैं ये साल की, उसमें भी कहा है कि vanadium को लेकर हम इन द फ्यूचर बहुत सारे इंटरेस्टिंग काम करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे रिलायंस ने अपने डॉक्यूमेंट्स में भी मेंशन किया है कि vanadium की कि vanadium को सेपरेट करने के लिए हमने नई टेक्नोलॉजीज डेवलप करी हैं। तो ये हम यूज़ कर सकते हैं इन द फ्यूचर, गवर्नमेंट यूज़ कर सकती है। और अभी के लिए तो मैं यही कहूँगा फिंगर्स क्रॉस्ड है कि Arunachal Pradesh भारत का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राज्य इंडिया को vanadium के मैप में कहीं ना कहीं प्लेस कर दे। सो कंक्लूजन में इंडिया यहाँ पर क्या कर सकता है अगर हमको यहाँ पर vanadium के रिजर्व मिलते हैं। देखिए मैं यहाँ पे कहूँगा ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है यूएस के साथ पार्टनरशिप करने की। मुझे लगता नहीं है कि इससे ज़रा अच्छा मौका हमारे पास कब आएगा। यूएस एक बहुत ही बड़ा इन्वेस्टर बन सकता है इन Arunachal Pradesh. इससे हम अपनी जो पोजीशन है कि इंडिया का पार्ट ही है Arunachal Pradesh, इसको और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। चाइना को हम जवाब दे सकते हैं। चाइना जिस तरीके से पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में डैम सुना रहा है, पाकिस्तान का साथ दे रहा है, इसको काउंटर करने के लिए हम यूएस को इनवाइट कर सकते हैं to extract vanadium in India. और उसके अलावा यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं vanadium प्लांट्स। और मेक इन इंडिया के लिए मैं कहूँगा ये किसी वरदान से कम नहीं होगा। It will be a huge boost for our economy, क्योंकि चाइना आज के समय सबसे बड़ा प्रोड्यूसर तो है ही vanadium का, मगर कंजम्पशन भी यही कर रहे हैं। आज के समय चाइना हाई टेक स्टील डेवलप कर रहा है थैंक्स टू vanadium. तो स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से इंडो यूएस पार्टनरशिप करने का मैं कहूँगा इससे बेहतर मौका Arunachal Pradesh में नहीं आएगा। सो क्वेश्चन मैंने आपसे यहाँ पे ये पूछा था कि इनमें से क्या है Arunachal Pradesh का स्टेट एनिमल, और यहाँ पर सही उत्तर है ऑप्शन ए गयाल। गयाल सिर्फ अरुणाचल का ही नहीं नागालैंड का भी है स्टेट एनिमल। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसकी फोटो है, इसको मिथुन भी कहते हैं। और ये जानवर आपको मिलेगा बांग्लादेश, म्यांमार, इवन चाइना और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। सो ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.